नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम शाला दर्पण में स्कूल से संबंधित आने वाली समस्याओं पर चर्चा करेंगे और उनका समाधान खोजने का प्रयास करेंगे। इस वीडियो में जो आप देखेंगे यह शाला दर्पण की वेबसाइट पर दिया गया है। कुछ प्रश्न और उत्तर हैं, आप इनको शाला दर्पण आईडी में लॉगिन होकर और स्टाफ टैब पर क्लिक कर कर हेल्पलाइन पर क्लिक कर कर इन प्रश्न उत्तर को पा सकते हैं। तो इसमें हम देख देखते हैं दोस्तों, स्कूल से संबंधित क्या क्या प्रश्न दे रखे हैं और उनके क्या क्या जवाब हो सकते हैं। सबसे पहली समस्या आती है, विद्यालय में संचालित एसडीएमसी तथा अन्य बैंक खातों का सत्यापन या वेरिफिकेशन कैसे करें। तो अगर आपके सामने ये समस्या आती है दोस्तों, तो इसके लिए आंसर दे रखा है, जिन विद्यालयों के खातों का सत्यापन नहीं हुआ है उन विद्यालयों में शाला दर्पण लॉगिन करते ही पॉपअप विंडो दिखाई देगी, जिसके द्वारा आप दर्ज खातों का विवरण दिखाई देगा। इस विवरण को जांच कर सही होने पर नीचे दिखाई दे रहे कन्फर्म बटन को क्लिक करें। क्लिक करते ही संस्था प्रधान के मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, जिसको शाला दर्पण पर सबमिट करना है। अगर आपके विद्यालय का भी नहीं हुआ है, एस एस एम सी का खाते का रजिस्ट्रेशन सत्यापन नहीं हुआ है, तो आपको भी यही प्रक्रिया अपनानी है। पॉपअप विंडो दिखाई देगा, फिर आप उसमें डिटेल भर देंगे। डिटेल भरने के बाद में जब आप उसको सबमिट करेंगे तो संस्था प्रधान के नंबर पर ओटीपी जाएगा और ओटीपी भरकर इसको आप वेरीफाई कर सकते हैं। दूसरे प्रकार की समस्या आती है दोस्तों, पॉपअप विंडो में दिखाई दे रहे खातों के विवरण में यदि कोई त्रुटि हो तो सही कर सत्यापन कैसे करें। पॉपअप विंडो में दिखाई दे रहे खातों के विवरण में यदि कोई त्रुटि हो तो सही करने के लिए एसडीएमसी मॉड्यूल में जाकर दर्ज खातों के विवरण में त्रुटि कर अपडेट करें। इसके बाद सत्यापन हेतु जो पहले पर्सन की जो प्रक्रिया थी वहीं अपनाएं। तो दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में या लैपटॉप में पॉपअप विंडो नहीं दिखाई देता तो आप साइट की सेटिंग में जाकर पॉपअप को ऑन कर लेवें, जिससे आपको पॉपअप विंडो दिखाई देगा और उसके बाद आप यह एसएमसी या एसडीएमसी का कार्य कर सकते हैं। इसके बाद देखते हैं, शाला दर्पण पर आधार नंबर अपडेट नहीं हो रहे, किस प्रकार अपडेट किया जाए। अगर मान लीजिए बच्चों के आधार नंबर अपडेट नहीं हो पा रहे हैं शाला दर्पण पर किसी कारणवश, तो उसको कैसे अपडेट करना है।
शाला दर्पण पर आधार नंबर फीड करने के लिए निम्न विधि से प्रयास करें। सर्वप्रथम विद्यार्थी प्रपत्र में डुप्लीकेट आधार करेक्शन में विद्यार्थी का नाम चेक करें तथा नाम होने पर वांछित सुधार करें। एक विद्यार्थी जब हम स्टूडेंट टैब पर क्लिक करते हैं तो उसमें एक ऑप्शन आता है डुप्लीकेट आधार करेक्शन। आप वहां पर जाकर क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद आप विद्यार्थी के खाता नंबर, जो आधार नंबर है वो सुधार सकते हैं। विद्यार्थी प्रपत्र में अपडेट स्टूडेंट इन्फो मॉड्यूल के द्वारा आधार व भामाशाह नंबर दोनों प्रविष्ट करने पर ही आधार नंबर सेव होगा। यदि बार बार आधार नंबर प्रविष्ट करने पर भी अपडेट नहीं हो तो प्रपत्र नौ विद्यार्थी विस्तृत विवरण प्रविष्टि से अपडेट करें। दोस्तों, स्टूडेंट टैब में एक फॉर्मेट नौ का ऑप्शन आता है। इस संबंध में एक विस्तार पूर्वक वीडियो बनाया जा चुका है, उसमें कैसे एंट्री करते हैं सारी प्रक्रिया स्टेप बाय स्टेप बताई गई है, तो आप वहां पर जाकर स्टूडेंट के आधार नंबर सेव कर सकते हैं। यदि कोई विद्यार्थी अन्य विद्यालय से शाला दर्पण की टीसी लेकर आपके विद्यालय में प्रवेश लेता है तो आधार नंबर प्रविष्ट करने पर Aadhaar allotted S C H C D message आए तो विद्यार्थी के वर्तमान विद्यालय में प्रपत्र पाँच में विद्यार्थी का नाम, पिता का नाम, जन्मतिथि को मैसेज मैसेज में दिखाए गए विद्यालय के विद्यार्थी के पूर्व विद्यालय टीसी में अंकित विद्यार्थी के नाम, पिता के नाम, जन्मतिथि में बदलकर आधार नंबर सेव करें। तत्पश्चात आवश्यक होने पर प्रपत्र पाँच में पुनः परिवर्तन कर देवें। यदि इस विधि के द्वारा भी नहीं होता तो आप जो शाला दर्पण की जो जीमेल आईडी है R M S A C C R at Gmail dot com, इस पर आप मैसेज कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं, तो आपकी इस समस्या का समाधान हो जाएगा। वैसे आप प्रपत्र पाँच और प्रपत्र नौ की एंट्री करेंगे तो ही आसानी से हो जाएगा, फिर भी नहीं होता तो हम ईमेल का प्रयोग कर सकते हैं। अब आगे देखते हैं दोस्तों, प्रथम परख, द्वितीय परख, अर्धवार्षिक के बाद एनएसओ किए गए विद्यार्थी का नाम रिजल्ट मॉड्यूल में नहीं आ रहा। मान लीजिए कोई बच्चा है जिसने अगर प्रथम परख दी है या द्वितीय परख तक पढ़ा है या अर्धवार्षिक तक हमारे विद्यालय में पढ़ा है और उसके बाद वो एनएसओ हो गया और रिज़ल्ट भरते वक्त उसका नाम शो नहीं हो रहा, तो उसको कैसे फीड करना है। एनएसओ किए गए विद्यार्थी का नाम रिजल्ट मॉड्यूल में लाने हेतु विद्यार्थी मॉड्यूल में लगातार अनुपस्थिति के कारण नाम पृथक में एसआर फीड करें। आप एनएसओ लिस्ट में जाएंगे और वहां पर बच्चे के एसआर नंबर फीड करेंगे और कारण डालेंगे लगातार अनुपस्थिति, तो बच्चे का नाम आपके सामने प्रदर्शित हो जाएगा।
अब प्राप्त डाटा स्थिति में कॉलम में दिनांक पर क्लियर करें। अब विद्यार्थी निष्कासन पृथक हेतु प्रविष्टि से पुनः नियमित का चयन करें। अब आपको क्या करना है, उस विद्यार्थी को पुनः हमारे विद्यालय में लेकर आना है, पुनः नियमित करना है। अब विद्यार्थी का नाम रिजल्ट मॉड्यूल में दिखाई देने लगेगा। विद्यार्थी के रिजल्ट प्रविष्टि के पश्चात पुनः लगातार अनुपस्थिति के कारण नाम पृथक से उसी दिनांक को पृथक करें। फिर हम उसका रिजल्ट भर देंगे और रिजल्ट भरने के बाद में फिर हम उसका नाम उसी डेट को दोबारा एनएसओ कर देंगे या पृथक कर देंगे। दोस्तों, इस समस्या से बचने का एक ही उपाय है कि आप जैसे ही प्रथम पर परख परीक्षा होती है तुरंत नंबर भर देवें, द्वितीय परख परीक्षा होती है तुरंत नंबर भर देवें और जैसे ही अर्धवार्षिक होती है आप तुरंत नंबर भर देवें। अगर आप तुरंत ऐसा कार्य करेंगे, लेट नहीं करेंगे तो आपके सामने ऐसी समस्या आएगी नहीं। फिर भी आ जाती है तो आप इस प्रक्रिया को पूरा करके बच्चे का रिजल्ट भर सकते हैं। आगे देखते हैं additional budget demand module for secondary and PO से बजट मांग करने के बाद बजट आवंटन नहीं होने पर क्या करें। मान लीजिए हमने बजट की मांग कर दी और फिर भी आवंटन नहीं हो रहा, ऐसी स्थिति में हमें क्या करना चाहिए? इस संबंध में स्पष्ट किया जाता है, शाला दर्पण प्रकोष्ठ स्तर से केवल मॉड्यूल निर्माण और उससे जुड़ी समस्याओं की मॉनिटरिंग और समाधान की जाती है। इसलिए मॉड्यूल के संबंध में केवल तकनीकी समस्या के लिए ही शाला दर्पण में कॉल या ईमेल करें। आपके द्वारा इस मॉड्यूल के माध्यम से की गई अतिरिक्त मांग के आधार पर IFMS पर बजट आवंटन का कार्य निदेशालय बीकानेर के बजट अनुभाग द्वारा वरीयता एवं बजट की उपलब्धता के आधार पर किया जाता है। दोस्तों, इस समस्या का समाधान के लिए शाला दर्पण जिम्मेदार नहीं है। एक IFMS site होती है अलग से, आप उस पर जाएंगे, उस पर ईमेल कर सकते हैं। बाकी बजट का कार्य निदेशालय बीकानेर का होता है, वहीं से बजट जारी किया जाता है। विद्यालय के समस्त विद्यार्थियों का संपूर्ण डाटा एक्सेल शीट में कैसे प्राप्त हो सकता है? अगर हमें विद्यार्थियों का डाटा जो है एक्सेल शीट में चाहिए तो उसके लिए सिंपली हमें स्कूल लॉगिन करना है और डाउनलोड का एक टैब दे रखा होता है, वहाँ पर क्लिक करना है और स्टूडेंट डिटेल्स डाटा पर क्लिक करना होता है। फिर उसके बाद एक एक्सेल का आपको लोगो दिखाई देगा, आप वहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो सभी स्टूडेंट के डाटा एक्सेल के रूप में आपको दिखाई देने लगेंगे। एक और प्रश्न आता है, विद्यालय में अध्ययनरत समस्त विद्यार्थियों के पहचान पत्र या आईडी कार्ड हेतु डाटा एक्सेल शीट में कैसे प्राप्त हो सकता है? उसी के लिए भी लगभग वैसा ही प्रोसेस है। स्कूल लॉगिन में जाकर डाउनलोड टैब पे आप क्लिक करेंगे और स्टूडेंट आईडी डाटा को डाउनलोड कर लेंगे तो वो एक्सेल शीट में आ जाएगा और आप उसको प्रिंट भी कर सकते हैं।
विद्यालय के समस्त कार्यरत स्टाफ के पहचान पत्र हेतु डाटा एक्सेल शीट में कैसे प्राप्त हो सकता है, वही प्रोसेस होगी दोस्तों। इसको लॉगिन में डाउनलोड टैब पर जाएंगे और स्टाफ आईडी डाटा डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपको स्टाफ के पहचान पत्र की एक्सेल शीट प्राप्त हो जाएगी। Additional budget demand module for secondary and POC budget मांग कर देने के बाद भी आईएफएमएस पर राशि प्राप्त नहीं होने पर क्या करें? ये पहले बताया जा चुका है दोस्तों कि यह कार्यशाला दर्पण का नहीं है। इसके लिए आपको I M I F M S की राशि का आवंटन कार्य निदेशालय बीकानेर के बजट अनुभाग द्वारा वरीयता एवं बजट की उपलब्धता के आधार पर किया जाता है। उस संबंध में आपको वहीं से संपर्क करना पड़ेगा। अगर शाला दर्पण की कोई समस्या है तकनीकी या व्यक्तिगत, तो आप शाला दर्पण के ईमेल पर मेल कर सकते हैं। दोस्तों, एक और प्रश्न आता है, अपडेट स्कूल नेम मॉड्यूल में कई विद्यालयों के द्वारा नाम गलत अपडेट कर दिया गया है। निर्देश अनुसार सामान्य नाम के पश्चात लगाने योग्य ग्राम क्षेत्र, कॉलोनी, मोहल्ला, ढाणी का विवरण जिससे उसकी पहचान स्थापित होती है को अंकित करने के बजाय विद्यालय का पूरा नाम पूरे पते सहित विद्यालय का पुनः खाली बॉक्स में दर्ज कर लॉक कर दिया गया है, जो कि मॉड्यूल में मूल भावना के अनुरूप नहीं है। अब क्या करें? मान लीजिए आपने विद्यालय का नाम गलत भर दिया है शाला दर्पण पे, तो अब हमें क्या करना है? विद्यालय मॉड्यूल को पुनः अनलॉक हेतु विद्यालय की शाला दर्पण आईडी सहित विवरण लिखकर वहीं जो R M S A C C R at Gmail dot com है इस पर ईमेल करें तो वहाँ से इसको अनलॉक कर दिया जाएगा। फिर आप अपने विद्यालय की सही प्रविष्टि कर देवें और उसके बाद फिर से उसको लॉक कर दें, तो आपकी यह समस्या का समाधान हो जाएगा। माध्यमिक शिक्षा के कार्मिक की स्टाफ ज्वाइनिंग थ्री ए में प्रविष्टि करने पर बजट हेड का ड्रॉप आउट ओपन नहीं हो रहा तो क्या करें? माध्यमिक शिक्षा के कार्मिकों की स्टाफ ज्वाइनिंग में उस पद का बजट हेड ओपन नहीं होने का सिर्फ एक ही कारण होता है कि आप द्वारा शाला दर्पण पर उस पद हेतु निर्धारित बजट हेड को विद्यालय के किसी अन्य कार्मिक के लिए चयन कर लिया गया है और अब नया कार्मिक जिसकी आप एंट्री कर रहे हैं उसके लिए बजट हेड चयन उपलब्ध नहीं है, क्योंकि जो ऑप्शन था हमने गलती से उसको किसी अन्य शिक्षक के लिए सेलेक्ट कर लिया है, तो अब वो जो कॉलम है वह शेष नहीं बचेगा और हमें नए कार्मिक के लिए वो बजट हेड नहीं दिखाएगा। इसके लिए हमें स्टाफ ज्वाइनिंग में एडिट का बटन का उपयोग कर विद्यालय में कार्यरत सभी कार्मिकों के बजट हेड को चेक करते हुए उन सब के लिए उचित बजट हेड का चयन करना चाहिए और नई एंट्री वाले कार्मिक के लिए वांछित बजट हेड को फ्री किया जाना चाहिए। जब हम स्टाफ ज्वाइनिंग थ्री ए के द्वारा उसको चेक करेंगे तो हम देखेंगे कि हमने जो बजट हेड को टिक किया है वह हो सकता है किसी अन्य के नाम के सामने शो कर रहा हो, हम उसको दोबारा ठीक कर देंगे और नए कार्मिक के लिए बजट का प्रावधान कर देंगे। शाला दर्पण से संबंधित समस्या के लिए हेल्प डेस्क एवं प्रकोष्ठ अधिकारियों को कब कॉल किया जाए? जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर हमें शाला दर्पण से संबंधित कोई समस्या आती है तो हेल्पलाइन नंबर जो होते हैं उस पर कब कॉल किया जाना चाहिए कि हेल्प डेस्क और शाला दर्पण प्रकोष्ठ के अधिकारियों को चौबीस इंटू सात सेवा मानकर किसी भी समय कॉल किए जाते हैं जो उचित नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये टोल फ्री नंबर नहीं है, अधिकारी हमेशा वहाँ पर बैठे हुए नहीं होते हैं और आपका कॉल रिसीव नहीं कर पाते हैं। सर्वप्रथम हमें ईमेल ही करनी चाहिए। ईमेल में समय अवधि में समाधान नहीं होने पर हेल्प डेस्क से कॉल के लिए संदेश प्राप्त होने की स्थिति में ही हेल्प डेस्क के बेसिक नंबर कार्यालय पर सुबह साढ़े नौ से छः शाम के छः बजे के बीच में ही हमको कॉल करना चाहिए। और अगर ऑफिशियल छुट्टी है तो उस दिन हमें ये कॉल नहीं करना चाहिए। अंत में उक्त से भी समाधान ना हो तो हेल्प डेस्क पर कॉल अटेंड नहीं हो, व्यस्त हो तो अंतिम विकल्प के रूप में ही किसी अधिकारी को कार्यालय समय कार्य दिवस में कॉल किया जाना चाहिए। तो दोस्तों, इसमें यह बताया गया है कि छोटी मोटी बातों के लिए अधिकारियों को हमें कॉल नहीं करना है, ईमेल करना है। फिर भी समस्या का समाधान नहीं होता तो हेल्पलाइन नंबर दे रखे हैं, हमें उस पर कॉल करना है। और फिर भी समस्या का समाधान नहीं होता तब ही हमें किसी शाला दर्पण के अधिकारियों को कॉल करना है। कॉल करने के लिए आप नंबर को आसानी से क्रोम ब्राउज़र या अन्य ब्राउज़र में सर्च कर सकते हैं, शाला दर्पण हेल्पलाइन नंबर लिखकर, तो आपके अधिकारियों के नंबर आपके सामने प्रदर्शित हो जाएंगे और आप कॉल कर सकते हो। अंतिम प्रश्न आता है दोस्तों, विद्यार्थी विवरण प्रपत्र नौ में विद्यार्थी के आधार नंबर दर्ज करने पर यदि उस आधार नंबर की एंट्री अन्य विद्यालय में पूर्व में ही दर्ज होने का मैसेज दिखाई दे या अन्य कोई कारण से विद्यार्थी आधार नंबर दर्ज नहीं कर पा रहा तो क्या करें। कई बार ये होता है दोस्तों, हम प्रपत्र नौ भरते हैं, उसमें बच्चे के आधार नंबर भरते हैं तो उसमें मैसेज आता है कि अन्य विद्यालय में ये आधार नंबर भरे जा चुके हैं, या फिर हो सकता है आपके विद्यालय में और किसी तकनीकी कारण से आधार नंबर सेव नहीं हो पा रहे होंगे।
तो ऐसी स्थिति में हमें क्या करना चाहिए? प्रपत्र नौ में विद्यार्थी के आधार नंबर दर्ज करने पर यदि उस आधार नंबर की एंट्री अन्य विद्यालय में पूर्व ही दर्ज होने का मैसेज दिखाई दे या कोई कारण से विद्यार्थी का आधार नंबर दर्ज नहीं कर पा रहे तो तुरंत विद्यार्थी के नाम और वास्तविक आधार नंबर जो आप दर्ज करना चाहते हैं की सूचना उसी ईमेल पर या फ़ोन नंबर ही दे रखे हैं zero one four one two seven double zero eight seven two पर कॉल कर जानकारी दी जानी चाहिए, ताकि उस आधार नंबर को पूर्व में दर्ज अन्य विद्यालय से हटाकर या डीएक्टिवेट कर वर्तमान अध्ययनरत विद्यालय द्वारा सही विद्यार्थी को उस आधार की एंट्री की जा सकेगी। हमारा लक्ष्य शत प्रतिशत आधार प्रविष्टि होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, ये कुछ प्रश्न थे, कुछ समस्याएँ थी कि ऐसी समस्याएँ अगर आपके सामने आती हैं तो आप शाला दर्पण पर जाकर इनको पढ़ भी सकते हैं और इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको जो समझाने का प्रयास किया है वो आप प्रोसेस पूरी करके आसानी से अपनी समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। फिर भी कोई समस्या रहती है तो आप चैनल से जुड़े रहिए। इसी प्रकार के और इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा लें ताकि कोई भी नया वीडियो आए तो सबसे पहले आपके पास में आए। दोस्तों, ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए और जो सीनियर गुरुजन हैं आप ऐसे ही अपना मार्गदर्शन देते रहिए। आपके सहयोग और समर्थन के लिए धन्यवाद दोस्तों।